जया श्री हरि विष्णु जय मां लक्ष्मी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने पसंदीदा चैनल वैदिक दृष्टि पर। भक्तों, 12 नवंबर 2024 देवउठनी एकादशी के दिन बस कर लीजिएगा एक मुट्ठी धनिया का प्राचीन समय का गुप्त उपाय जीवन के हर परेशानी से आपको मिल जाएगी तुरंत मुक्ति। मां लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी। धन की वर्षा बन जाओगे आप, धनवान खुशियों से भर जाएंगे आपका घर। भक्तों, एक साल में 12 एकादशी होती है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा खास और खास महत्व यदि किसी एकादशी को दिया गया है वह देवउठनी एकादशी को दिया गया है, क्योंकि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर धन बरसाते हैं। हिंदू सनातन धर्म में देवउठनी एकादशी का खास महत्व है। कार्तिक मास की एकादशी को भगवान श्री हरि विष्णु 4 माह के विश्राम के बाद योग मुद्रा से जागते हैं, इसलिए यह देव उतनी कहलाता है। भक्तों, माना जाता है कि यदि आप देवउठनी एकादशी पर व्रत रखकर भगवान श्री हरि विष्णु जी या मां लक्ष्मी जी से कोई भी वरदान या आशीर्वाद मांगते हैं तो एक ही दिन के व्रत से आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। लेकिन इस दिन यदि आप व्रत नहीं रख सकते हैं, पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, तो इसके विकल्प में हिंदू सनातन शास्त्रों के अनुसार एक मुट्ठी धनिया का उपाय कर लेते हैं तो तुरंत ही आपको भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी का वह वरदान और वह आशीर्वाद मिलता है, जिसके बाद न केवल आपके जन्म जन्मांतर की निर्धनता, परेशानी, कष्ट और समस्याएं तुरंत के तुरंत समाप्त हो जाती है, बल्कि इस दिन यदि आपने एक मुट्ठी धनिया का उपाय सही मुहूर्त पर कर लिया तो तुरंत ही भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें बढ़ोतरी होगी, आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, आपको आपके जीवन के सभी प्रकार के आर्थिक परेशानी और आर्थिक तंगी से मुक्ति मिल जाएगी। धनिया का उपाय यदि आप देवउठनी एकादशी के दिन करेंगे तो यकीन मानिए भक्तों, यह उपाय पलटकर आपको हजारों गुना लाभ देगा। इसीलिए देवउठनी एकादशी के दिन एक मुट्ठी धनिया का उपाय करना हमारे वेद पुराणों और हिंदू सनातन शास्त्रों में बहुत ही शुभ और कल्याणकारी बताया गया है। भक्तों, देवउठनी एकादशी का दिन बहुत ही पवित्र और पावन दिन माना गया है, क्योंकि पूरे 4 महीने की निद्रा के बाद भगवान श्री हरि विष्णु जी इस दिन अपनी निद्रा से जागते हैं।
वेद पुराणों में वर्णन है कि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। इसीलिए इस दिन कोई भी उपाय किया जाए वह उपाय पलट करके एक मनुष्य को लाभ जरूर देता है। और यदि आप हिंदू सनातन शास्त्रों के अनुसार इस दिन कोई भी उपाय करेंगे तो आपको तुरंत ही भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल जाएगा। और इस दिन यदि आपने भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय चीज धनिया का उपाय सही मुहूर्त पर विधि विधान से कर लिया, जैसा हम आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिए भक्तों, इस छोटे से उपाय को करने के बाद तुरंत ही भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको आपके जीवन के समस्त प्रकार के दुख, परेशानी और कष्ट से मुक्ति मिल जाएगी और आपके जीवन में चमत्कारिक और पॉजिटिव बदलाव आएगा। अब आप बार बार सोच रहे होंगे कि एक मुट्ठी धनिया का उपाय करके आप मनुष्य को भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें भक्तों, धनिया का सीधा संबंध धन से होता है। दूसरी तरह धनिया में मां लक्ष्मी के दिव्य शक्तियां का वास होता है। हिंदू सनातन शास्त्रों में बताया गया है कि यदि भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी की पूजा में आप एक मुट्ठी धनिया का उपाय करेंगे तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाएगी। आपको उस उपाय का लाभ अवश्य ही पलट करके तुरंत का तुरंत ही मिल जाएगा। और यदि आप देवउठनी एकादशी के दिन एक मुट्ठी धनिया का उपाय सही तरीके से विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु जी और मां लक्ष्मी जी के सामने कर लेंगे तो मान के चलिए एक ही दिन के उपाय से आपको तुरंत ही भगवान श्री हरि विष्णु और महालक्ष्मी का वह वरदान और आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद आपके नवग्रह, आपके तारे और आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देंगे और आपके जीवन में आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। देखिए भक्तों, धनिया बाजार में बड़ी ही आसानी से आपको 20 से आर सौ पच्चीस में मिल जाएंगी। बस इसका उपाय आपको कैसे करना है उनकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। और यकीन मानिए, यदि आपने देवउठनी एकादशी के दिन सही तरीके से विधि विधान से एक मुट्ठी धनिया का उपाय कर लिया तो आपका भाग्य उदय होने से खुद भगवान भी नहीं रोक सकते। यह एक ऐसा उपाय है जो आज भी कई धनवान लोग हर देवउठनी एकादशी के दिन करते हैं। तो इस उपाय को आपको सही मुहूर्त पर विधि विधान से करना है, जैसा हमारे तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है। इसीलिए यदि आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे, माता लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो और आपके जीवन में हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे। तो भक्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के तुरंत के तुरंत लिख दीजिए, जय मां लक्ष्मी, हम पर कृपा करें, जय श्री हरि। और आपसे अनुरोध है, वीडियो लाइक करना नहीं भूलिए और हमारे चैनल वैदिक दृष्टि को सब्सक्राइब जरूर करें। भक्तों, सबसे पहला उपाय है दुर्भाग्य से मुक्ति पाने का गुप्त उपाय। यदि आप चाहते हैं कि आपको अपने दुर्भाग्य से मुक्ति मिल जाए, आपके नवग्रह की पीड़ा समाप्त हो जाए, आपके जीवन में आपका सौभाग्य आपका साथ दें, तो एक बात तो समझ लीजिए, एक मनुष्य के जीवन के भाग्य राहु केतु का जो नियंत्रण होता है वह भगवान श्री हरि विष्णु जी के हाथ में होता है। और यदि आपने एक छोटा सा उपाय इस एकादशी पर कर लिया जो हम आपको बताने जा रहे हैं, तो यह उपाय करने के बाद भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से आपका भाग्य, आपका राहु केतु हमेशा आपका साथ देगा। आपके जीवन में आपको उन्नति करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। यह बहुत छोटा सा उपाय है, लेकिन बहुत ही अचूक उपाय है। आपको सिर्फ यह करना है कि 12 नवंबर के दिन सुबह आपको नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है वहां पर आपको एक पीला वस्त्र बिछाना है। पीला वस्त्र बिछाने के बाद उसमें एक मुट्ठी धनिया रख देना है। देखिए, पीला रंग भगवान श्री हरि विष्णु जी को बहुत ही प्रिय होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब पीले वस्त्र में जो आपने एक मुट्ठी धनिया रखा है, इसको मौली धागे से बांधकर एक पोटली बना लीजिए और अपने हाथ में पीली पोटली को पकड़ लीजिए और भगवान श्री हरि विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप 11 बार आपको करना है। 11 अंक भगवान श्री हरि विष्णु जी को बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं भक्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। अब आपको यह करना है कि इस पोटली को अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय आपको इस एकादशी के दिन करना है और अगली एकादशी को आपको इसी पोटली को किसी बहते हुए नदी में प्रवाहित कर देना है और नई पोटली को इसी प्रकार अपने कमरे में रख लेना है। इतना उपाय यदि आपने कर लिया तो हमेशा आपका भाग्य आपका साथ देगा। यह पोटली आपके हर दोष को पूरे साल समाप्त करती रहेंगी, जिसकी वजह से आपके जीवन में दिक्कत आती है। तो यह छोटा सा उपाय करना मत भूलिए। यदि आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य, आपका राहु केतु आपका साथ दे, तो यदि आप भगवान श्री हरि विष्णु जी के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। दूसरा उपाय है धन प्राप्ति का गुप्त उपाय। भक्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में इतना धन होगा जिसके बाद आपको अपने जीवन में धन की कमी न हो, मां लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु के आशीर्वाद से फिर आपको आपके जीवन में धन संबंधित किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। तो भक्तों, बारह नवंबर एकादशी के सूर्यास्त के बाद आपको यह छोटा सा उपाय करना है। आपको बस यह करना है कि देवउठनी एकादशी के सूर्यास्त के बाद शाम को घर के पूजा घर पर आपको बैठना है। एक घी का दिया माता लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने आपको जलाना है। आपको एक लाल वस्त्र बिछाना है। एक लाल वस्त्र पर एक मुट्ठी धनिया, आर एस वन का सिक्का और तीन लौंग आपको रखना है। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं भक्तों, एक मुट्ठी धनिया, आर एस वन का सिक्का और तीन लौंग आपको रखना है। इस वस्त्र की पोटली बना लेनी है और पोटली बनाने के बाद इस पोटली को अपने हाथ में पकड़ लेना है। पोटली को हाथ में पकड़ने के बाद मां लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप आपको ग्यारह बार करना है, क्योंकि ग्यारह नंबर मां लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी को बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम श्री हरिओ श्री कमले कमला लय्ये प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्री हरिओ श्री ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं भक्तों, ओम श्रीओ हरियो श्री कमले कमला लय्य प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीओ हरियो श्री ओम महालक्ष्मी नमः। इस बीज मंत्र का जाप आपको सिर्फ ग्यारह बार करना है और इस पोटली को अपनी अलमारी में तिजोरी में रख देना है। ग्यारहवीं तिथि के दिन यह उपाय आपने कर लिया तो मां लक्ष्मी जी भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से यह पोटली आपके जीवन में एक धन चुंबक बन जाएगी जो धन खींचने का काम करेगी। इस पोटली की वजह से आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे, क्योंकि यह पोटली अभिमंत्रित हो चुकी है। यह प्राचीन समय का गुप्त उपाय है जो आज भी कई धनवान लोग करते हैं, तो इस उपाय को आप भी करना मत भूलिए। अगला उपाय है भाग्य का साथ पाने का गुप्त उपाय। यदि आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दें, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आप आपको सफलता प्राप्त हो, तो भक्तों क्या कीजिएगा, बस इस देवउठनी एकादशी के दिन आप घर पर ग्यारह रोटियां बनवा लीजिए, क्योंकि ग्यारह अंक भगवान श्री हरि विष्णु जी को, मां लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है। हर रोटी पर आपको ग्यारह की संख्या में धनिया रख देना है और यह किसी भी गाय माता को खिला देना है। इतना उपाय यदि आपने कर लिया तो हमेशा आपका भाग्य आपका साथ देगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। यह उपाय इसीलिए आपको करना है क्योंकि गाय माता में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय माता के गोबर में मां लक्ष्मी जी का वास होता है। खुद भगवान श्री कृष्ण भी सबसे बड़े गौ सेवक थे और यह उपाय यदि अपने इस एकादशी पर कर लिया तो पूरे साल आपके राहु केतु, आपके नवग्रह आपका भाग्य साथ देंगे। आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा और प्रत्येक देवउठनी एकादशी के दिन उपाय किया जाए, एक मनुष्य का भाग्य उदय हो जाता है।
एकादशी के नियम। देवउठनी एकादशी पर केवल निर्जल या जलीय पदार्थों पर ही उपवास रखना चाहिए। यदि रोगी, वृद्ध, बालक या व्यस्त मनुष्य हैं तो केवल एक वेला का उपवास रखना चाहिए। इस दिन चावल और नमक से परहेज करना चाहिए। भगवान श्री हरि विष्णु या अपने इष्ट देव की उपासना करें। तामसिक आहार प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा या बासी भोजन का सेवन बिल्कुल ना करें। आज के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नम मंत्र का जाप करना चाहिए। देवोत्थान एकादशी की पूजा विधि। इस दिन गणने का मंडप बनाए और बीच में चौक बनाए। चौक के मध्य में चाहे तो भगवान श्री हरि विष्णु का तस्वीर या मूर्ति रख सकते हैं। चौक के साथ ही भगवान के चरण चिन्ह बनाए जाते हैं जो ढके रहने चाहिए। भगवान को गन्ना, सिंघाड़ आ और फल मिठाई अर्पित किया जाता है। फिर घी का एक दिया जलाए, इसे रात भर जलने दें। फिर भोर में भगवान के चरणों की विधिवत पूज्य करें और चरणों को स्पर्श करके उनको जगाएं, कीर्तन करें, व्रत उपवास की कथा सुनें। इसके बाद से सारे मंगल कार्य विधिवत शुरू किए जा सकते हैं। कहते हैं कि भगवान के चरणों का स्पर्श करके जो मनोकामना मांगते हैं वह पूरी हो जाती है। देव उठने के बाद तुलसी विवाह। भगवान श्री हरि विष्णु के योग्य निद्रा से जागने के बाद उनके शालिग्राम स्वरूप का तुलसी से विवाह कराया जाता है। भगवान श्री हरि विष्णु को तुलसी सर्वाधिक प्रिय है। इस दिन मात्र तुलसी दल अर्पित करने से भग्न को प्रसन्न किया जा सकता है। इसके पीछे प्रकृति के संरक्षण और वैवाहिक सुख की भावना होती है। जो लोग इसे संपन्न कराते हैं उन्हें वैवाहिक सुख प्राप्त होता है। एकादशी के दिन यथाशक्ति अन्न दान करें, किंतु स्वयं किसी अन्य का दिया हुआ अन्न बिल्कुल भी ग्रहण न करें। किसी कारणवश निराहार रहकर व्रत करना संभव ना हो तो एक बार भोजन करें। इस दिन दूध या दल का सेवन कर सकते हैं। एकादशी व्रत में शकरकंद, कुतुमदाना, नारियल, काली मिर्च, सेंधा नमक, दूध, बादाम, अदरक, चीनी आदि पदार्थ खाने में शामिल कर सकते हैं। एकादशी का उपवास रखने वालों को दशमी के दिन मांस, लहसुन, प्याज, मसूर की दाल आदि निषेध वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातः लकड़ी का दातुन ना करें। इस दिन वृक्ष से पत्ता तोड़ना वर्जित है, अतः स्वयं गिरा हुआ पत्ता लेकर सेवन करें। नींबू, जामुन या आम के पत्ते लेकर चबा लें और अंगुली से कंठ साफ कर लें। यदि यह संभव ना हो तो पानी से बारह बार कुल्ले कर लें। एकादशी ग्यारस के दिन व्रतधारी मनुष्य को गाजर, शलजम, गोभी, पालक इत्यादि का सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी पर श्री विष्णु की पूजा में मीठा पान चढ़ाया जाता है, लेकिन इस दिन पान खाना भी माना है। फलों में केला, आम, अंगूर, बादाम, पिस्ता इत्यादि अमृत फलों का सेवन करें। सूखे मेवे जैसे बादाम, पिस्ता आदि का सेवन किया जा सकता है।
एकादशी पर जो बैंगन और सेम फली नहीं खानी चाहिए, इस व्रत में सात्विक भोजन करें। मांस, मदिरा या अन्य कोई भी नशीले पदार्थ का सेवन नहीं करें। प्रत्येक वस्तु प्रभु को भोग लगाकर तथा तुलसी दल छोड़कर ग्रहण करना चाहिए। देवउठनी एकादशी के दिन क्या ना करें। देवउठनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु निद्रा से जागते हैं और इसी के साथ सारे शुभ कार्य शुरू होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि देवउठनी एकादशी पर दोपहर में नहीं सोना चाहिए। हमारे सनातन धार्मिक ग्रंथों में कहा गया है कि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु की भक्ति में लीन रहना चाहिए। देवउठनी एकादशी के दिन किसी भी मनुष्य को भूल से भी चावल नहीं खाना चाहिए। चावल से बनी चीजों से भी इस दिन दूर ही रहना चाहिए। गुरु जी का कहना है कि चावल खाने से मन और शरीर स्थिर नहीं रहता है। देवउठनी एकादशी के दिन लहसुन और प्याज के सेवन से भी बचना चाहिए। भक्तों, इस देवउठनी एकादशी के दिन यदि आप मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु को अपने घर लाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखे जय मां लक्ष्मी जय श्री हरि और हमारे चैनल vedic drishti को सब्सक्राइब करें। जय मां लक्ष्मी।